नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इन सीट बेल्ट्स को जो लगी रहती हैं हमारे आगे वाली साइड में, जो retractable seatbelts हैं, इनको कैसे रिमूव किया जाता है। और ये पूरी सीट बेल्ट मैं निकालने वाला हूँ। सीट बेल्ट के साथ में जिसके पीछे में क्लैडिंग लग रखी है, ये क्लैडिंग भी मैं निकालने वाला हूँ और इसको निकाल के मैं एकदम साफ करने वाला हूँ अच्छे तरीके से। और ये सीट बेल्ट खोलने के साथ साथ में ही आपको एक बड़ी मज़ेदार चीज़ मैं इसके नीचे दिखाऊंगा कि कितना ज़बरदस्त वहाँ पे सामान है यार, बहुत गजब की चीज़ है वो, आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको दो बोल्ट्स खोलने हैं। एक लग रखा है इसके पीछे में और एक लग रखा है यहाँ पे ये नीचे में। तो ये दोनों बोल्ट्स आपको रिमूव कर लेने हैं। रिमूव करने के बाद में अगला प्रोसीजर आपको मैं साथ में बताता हूँ। और जो दूसरा काम आपको करना है वो ये करना है कि जो साइड में ये रबड़ लग रखी है, मतलब जो हमारी वेदर शील्ड लग रखी है ये डोर पे, इसको आपको रिमूव करना पड़ेगा। पीछे वाले डोर की तो मैं ऑलरेडी रिमूव कर चुका हूँ, अगले वाले डोर की आपको रिमूव करके मैं दिखाता हूँ। पूरी गाड़ी एकदम क्लीन करने वाला हूँ यार मैं। आप देख रहे हैं पीछे एकदम पूरा सामान मेरा पड़ा हुआ है। पीछे की सीट मैंने निकाल रखी है, अभी पीछे वाली सीट के ऊपर जस्ट बैठा हूँ मैं। आगे वाली सीट मैंने निकाल रखी है, पूरा एकदम गाड़ी खाली है। सेंटर कंसोल भी निकालूंगा, इसकी वर्किंग समझाऊंगा आपको कि कैसे जो हमारी हैंड ब्रेक होती है ये भी काम करती है, और साथ में इसको पूरा निकालने वाला हूं मैं बाहर आने वाली कुछ वीडियोस में, राइट। तो सबसे पहले तो अपने को क्या है कि ये जो बेडिंग है ना, इस बेडिंग को हम निकाल लेते हैं बाहर। तो ये वेदर शील्ड आपको रिमूव करने के लिए सबसे पहले ढूंढना है इसके अंदर में गैप। तो इस वेदर शील्ड को फॉलो करेंगे। फॉलो करने के बाद में नीचे आप यहाँ पे देखेंगे इसमें हल्का सा गैप है, इस गैप से ही आपको खोलना शुरू करना है। पर बेटर आपके लिए ये रहेगा अगर यहाँ पे जैसे इसको उठाया है ना, यहाँ पे आप एक मार्क बना लेंगे, एक निशान बना लेंगे, तो आपके लिए लगाने में बड़ी आसानी रहेगी कि कहाँ से इसको दोबारा लगाना शुरू करना है। हमारे लिए तो क्या है कि चलो यार आसान रहता है, हम तो चलो ठीक है, मतलब एक्सपीरियंसड है इस चीज़ में, पर आप निशान लगा लेंगे तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, राइट। अब हमें चाहिए चौदह नंबर का सॉकेट पाना, ठीक है, फोर्टीन नंबर का, फोर्टीन नंबर का है ये। तो ये अपने को चाहिए खोलने के लिए, राइट। सबसे पहले हम इसको रिमूव करेंगे। इसके पीछे में एक बोल्ट छिप रखा है, तो इसको रिमूव करना बड़ा सिंपल है। इसको रिमूव करने के लिए आपको खाली यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर फंसाना है। स्क्रू ड्राइवर फंसा के इसको हल्का सा पुश कर देंगे और ये बाहर निकल आएगा, राइट। तो यहाँ पे ये आपका बोल्ट लग रखा है, तो इस बोल्ट को अपने को रिमूव करना है। तो इस बोल्ट को रिमूव करने के लिए आपको थोड़ी सी ताकत लगानी पड़ेगी, क्योंकि इसके पीछे में लॉक टाइट लगा रखा है। लॉक टाइट क्या है, एक थोड़ी सी ग्लू होती है, तो वो लग रखी है इसके पीछे में। इसके पीछे में ये लग रखी है यहाँ पे वॉशल जैसी, इसको गुम नहीं करना है, ठीक है। इसको ऐसे ही लगे रहने देना है, इसकी सेटिंग सेटिंग भी आगे पीछे नहीं करनी है। तो ये आपका बोल्ट अभी रिमूव हो चुका है और सीट बेल्ट भी रिमूव हो चुकी है। तो अब अपन आ जाएंगे नीचे, और नीचे में यहाँ पे सेम चौदह नंबर का बोल्ट लग रखा है, इस बोल्ट को भी अपने को रिमूव कर लेना है बाहर में, राइट।
इसके नीचे में भी ये वॉशर लग रखी है, ठीक है, इस वॉशर को भी गुम नहीं करना है और यहीं तक इसकी सेटिंग रहने देनी है, राइट, यहाँ तक लगा के इसको छोड़ देना है। तो अब ये आपकी सीट बेल्ट जो है वो रिमूव होने के लिए एकदम तैयार है, राइट। अब ये जो क्लैडिंग है, इस क्लैडिंग में आप देखेंगे यहाँ पे एक बोल्ट लग रखा है, ठीक है। तो ये वाला बोल्ट भी अपने को रिमूव करना है, दस नंबर का है। तो सेम दस नंबर के सॉकेट से हम इसको रिमूव कर लेंगे, बड़ी इजीली ये बाहर आ जाएगा। इसको भी संभाल के आपको रख लेना है। अब जो है आपको ऐसे अंदर हाथ घुसाना है इसके क्लैडिंग के और इसके लॉक रिमूव करने हैं। तो ऊपर में दो ही लॉक हैं यहाँ पे, दो प्लास्टिक के लॉक लग रखे हैं, तो इसको रिमूव कर लेंगे। उसके बाद में साइड में एक लॉक लग रखा है बिल्कुल एकदम आगे की तरफ में, वो वाला लॉक भी आपको रिमूव कर लेना है, ये ईजिली रिमूव हो जाएगा। उसके बाद में आपको आ जाना नीचे, राइट, एकदम बिल्कुल नीचे आ जाएंगे। नीचे में भी लॉक लग रखे हैं प्लास्टिक के, उनको रिमूव कर लेंगे तो आपका पैनल बड़ी आसानी से एकदम बाहर आ जाएगा बिल्कुल भी। अब आपको जो सीट बेल्ट है वो इस छेद से यहाँ से घुसा के इसको बाहर निकाल लेंगे, बड़ी आसानी से ये बाहर निकल जाएगी। तो पूरी सीट बेल्ट बाहर निकाल लेंगे, ये बोल्ट जो है बोल्ट भी इस साइड से निकाल लेंगे और आपका पैनल एकदम जो है फ्री हो चुका है। अब आपकी सीट बेल्ट एकदम खुलने के लिए तैयार है। पर आपको दिखाता हूँ सीट बेल्ट के साथ में यहाँ पे आप वायर्स देखेंगे पूरी नंगी पड़ी हैं और इन पर कोई भी इंसुलेशन नहीं है। और ये मसाला जो देख रहे हैं ना, इससे भी ज़बरदस्त मसाला दिखाऊंगा मैं, ये चूहे का काम नहीं है। जिस महाराज ने ये काम किया है वो महाराज के भी आपको दर्शन कराऊंगा मैं, कौन से महाराज हैं वो। तो ये पूरा उन्होंने खा रखा है और अपना घर बना रखा था उन्होंने यहाँ पे। चूहे का बिल्कुल भी काम नहीं है, पूरा काट रखा है, एकदम रद्दी कर रखा है यार मामला। अगर मैं खोलता नहीं तो मुझे पता भी नहीं चलता इस चीज़ का। तो अब अपनी सीट बेल्ट पे जो चौदह नंबर का बोल्ट लग रखा है लास्ट में, इसको भी आप रिमूव कर लेंगे, बड़ी आसानी से ये बाहर निकल जाएगा। इसको रिमूव करने के बाद में आप पीछे देखेंगे इसके सेम इसके में वॉशर लग रखी है। इसकी सेटिंग यहीं तक रहने देनी है, इसको छेड़ना नहीं है, का कुछ नहीं है, प्लास्टिक जैसे कि वॉशर है यार ये, तो इसको सेटिंग करके रखी होती है। तो कुछ ऐसी आपकी सीट बेल्ट दिखेगी, इसमें कोई कनेक्शन नहीं है एयरबैग वेयरबैग का। दूसरी साइड में आ जाता हूँ, फटाफट आपको दिखाता हूँ इसको खोल के, ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा, तुरंत इसको खोल के दिखा दूंगा। खाली एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ जो आपको डाउट रह जाएगा मन में, कि जो आपको सीट बेल्ट है ना उसको कैसे रिमूव करना है, मतलब वहाँ से कैसे निकालना है, वो आपको दिखा देता हूँ। तो ये प्लास्टिक के लॉक खुल चुके हैं मेरे, नीचे वाले लॉक भी खुल गए हैं। अब जो सीट बेल्ट है उसको आपको कुछ इस तरह से बाहर निकालना है। यहाँ पे इसमें डालेंगे, डालने के बाद में ये बिल्कुल बड़ी आसानी से बाहर निकल जाएगी। तो ये तरीका है सीट बेल्ट को निकालने का, इसमें परेशान नहीं होना है। आपका पैनल जो है वो एकदम रिमूव हो चुका है। अब आपको मैं अंदर दर्शन कराता हूँ बड़े ज़बरदस्त। तो आप देखेंगे पूरा यहाँ पे एकदम कचरा हो रखा है, जो मेरी स्पंज है उसको खा खा के यहाँ पे एकदम गुब्बारे बना रखे हैं यार, मतलब गुलछर्रे उड़ा रखे हैं। यहाँ पे जो महाराज जिनके आपको दर्शन करवाने वाला हूँ मैं, उन महाराज ने यहाँ एकदम पूरा आनंद लिया है अपना आराम से। तो यार ये चूहों का काम नहीं है बिल्कुल भी, चूहे ने बिल्कुल ये कांड नहीं किया है और जिन महाराज ने काम किया है यार उसका तो इलाज भी कोई नहीं था अपने पास में, तो उसका इलाज भी साथ में करूंगा मैं। तो पहले ये सीट बेल्ट निकाल लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि असली कांड हुआ कहाँ पे है। तो ये सीट बेल्ट मेरी रिमूव हो चुकी है, इसको साइड में रख लूँगा। अब यह देखेंगे स्पंज लग रखी है पीछे, इस स्पंज पे पूरा छेद बन रखा है नीचे तक यार, पूरा होल बन रखा है। मतलब खा खा के यहाँ पे एकदम महाराज ने कोई टेंशन ही नहीं थी बंदे को यार, पूरा एकदम आनंद लिया है जीवन का। और नीचे में पूरा एकदम कचरा फैल रखा है, पूरा एकदम जो स्पंज है ना मेरी, एकदम रद्दी हो चुकी है। तो यार आशा करता हूँ आपकी गाड़ी में यह ना हो, ठीक है, मेरी में तो ये कांड हो चुका है। अब आपको इसके नीचे मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे वो छुपे बैठे हैं, थोड़ा जूम करके दिखाऊँगा। एकदम बिल्कुल कोने में अगर आप ध्यान देंगे ना, थोड़ा जूम करता हूँ मैं, फोकस करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये ये महाराज आपको हल्के से ब्राउनिश कलर में दिखाएँगे, थोड़ा हिलाता हूँ इनको तो ये मूवमेंट कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो <laughs> ये महाराज हैं, इन महाराज ने ही पूरा ये कांड किया है यहाँ पे। दीमक बोल सकते हैं आप इसको या टर्माइट वगैरह जो मर्जी बोलो यार, पर ये ही जीव है जिसने मेरी पूरी गाड़ी में ये कांड किया है। और अगर मैं देखता नहीं तो ये आराम से मज़े से यहाँ पे अपना भोजन करते रहते और फर्स्ट क्लास इनका जीवन चला रहता बिना किसी छेड़छाड़ के। तो इनका तो मैंने कांड कर दिया है, तो उस मर्डर की मैं <laughs> वीडियो नहीं डाला हूँ यार, ठीक है, किसी की हत्या करना अच्छी बात नहीं होती है। हालांकि मैंने इसको उठा के फेंक दिया यहाँ से। तो जो पूरी वायरिंग है, इस पूरी वायरिंग को मैं अच्छे से इंसुलेशन करने वाला हूँ साथ ही साथ में, ताकि अपनी गाड़ी एकदम सिक्योर हो जाए। और इस टर्माइट जो लग रखी है अपनी गाड़ी में, इसको भी इलाज करने वाला हूँ, साथ में जंग की भी आपको वीडियो बनाने वाला हूँ अच्छी अच्छी मैं। तो आशा करता हूँ ये छोटी छोटी वीडियोज़ आपको जो है पसंद आ रही होंगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।